क्लास 8 एक्सरसाइब 6.3 एक्सरसाइब 6.3 के कोशें नमबर 1-4 हम कम्प्लीट कर चुके हैं आज हम पढ़ेंगे कोशें नमबर 5 से कोशें नमबर 5 है एक नमबर से मिल्टिप्लाइब करें कि वो एक परफेक्ट स्केर नमबर बन जाएं और यह भी फाइन करेंगे कि वो किसका परफेक्ट स्केर नमबर बनेगा अब देखो फर्स्ट है 252 सबसे पहले हम 252 को प्राइम फेक्टराइजेशन मेथर से सौल करेंगे प्राइम फेक्टर बनाएंगे 2 वंजा 2,2,2 जा 4,2,6,12 फिर 2 से कर देंगे 2,6,12,2,3,6 फिर 3 से होगा 3,2,6,3,3 फिर 3 से 3,7,21 और 7 वंजा 7 तो हमारे पास 252 के factors आगे 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3 multiply 7 अब हमारे पास factor pair किस किस का बनता है 2 का pair बन गया 3 का बट 7 का कोई pair नहीं है 7 का pair बनाने के लिए हमें किसकी जरूरत है और 7 की तो हम क्या करेंगे इस number को हम 7 से और multiply कर देंगे तो क्या लिखेंगे इर prime factor 7 has no pair यहाँ पर 7 का कोई pair नहीं है so 252 must be multiply by 7 तो इसलिए हम 252 को 7 से multiply करेंगे to make a perfect square अब 252 को 7 से multiply कर दिया तो क्या हाईगा 1764 आजेगा जब हम इसको 7 से multiply कर देंगे तो किस किस का बन जाएगा हमारे पास 2 का perfect हो जाएगा 2 का pair बनेगा 3 का बनेगा और 7 का बन जाएगा 2 3 जा 6 6 7 जा 42 तो हमारे पास क्या आ जाएगा यह 42 का perfect square नेक्स्ट है हमारे पास second 180 180 को हमने 2 से divide किया 2 9 जा 18 0 as it is 2 4 जा 8 2 5 जा 10 फिर 3 से कर देंगे 3 बन जा 3 3 5 जा 15 फिर 3 से 3 5 जा 15 और 5 जा 5 अब हमने देखा कि 2 का भी हमारे पास perfect pair बन गया 3 का बन गया बट 5 का pair नहीं है 5 का pair नहीं है तो हम क्या करेंगे इस number को 5 से multiply कर देंगे prime factor 5 has no pair so 180 must be multiply by 5 to make it a perfect square तो 180 multiply 5 कर देंगे कितना आएगा 900 900 किसका perfect square बनेगा 2 का pair बनेगा 3 का और एक है 5 का 2 multiply 3 multiply 5 2 3 जा 6 6 5 जा 30 यह मारे पास 30 का एक perfect square बनेगा next है हमारे पास 1008 1008 को हमने 2 से divide किया 2 5 जा 10 0 is it is 2 4 जा 8 फिर 2 से divide किया 2 2 जा 4 2 5 जा 10 2 2 जा 4 फिर 2 से कर देंगे 126 फिर 2 से कर देंगे 63 फिर 3 2 जा 6 3 जा 3 3 7 जा 21 और 7 जा 7 अब हमारे पास देखो 2 का pair बनेगा फिर 2 का फिर 3 का और 7 का pair नहीं है तो क्या बोल देंगे prime factor 7 है जे no pair so 1008 must be multiply by 7 to make a perfect square एक perfect square बनाने के लिए हम इसको किस से multiply करेंगे 7 से तो 1008 को 7 से multiply कर देंगे क्या आएगा 7056 है यह किसका perfect square बनेगा 2 का pair है फिर 2 का फिर 3 का और 7 का 2 into 2 into 3 into 7 2 2 जा 4 4 3 जा 12 12 7 जा 84 तो यह हमारे पास किसका perfect square बनेगा 84 का next है हमारे पास 2028 2028 को हम देखते हैं सब से पहले 2 से divide करेंगे 2 बन जा 1 2 0 के 0 2 बन जा 2 और 2 4 जा 8 फिर 2 से 2 5 जा 10 0 as it is क्योंकि 1 है नहीं जाएगा तो 0 आज एगे 2 7 जा 14 फिर 3 से करेंगे 3 5 जा 10 0 ना जाने की 0 3 7 2 से कर दिया 2 7 जा 14 फिर 3 से करेंगे 3 बन जा 3 3 6 जा 18 और 3 7 3 9 जा 27 फिर 169 को ना 2 से 3 से 4 से किसे से डिवाइड नहीं हो गए टारेक 13 से होगा 13 से हम इसको डिवाइड करेंगे तो 13 आ जेकर 13 को 13 से 1 तो मारे पास प्राइम फेक्टर क्या आ जाएगा टू का पेर बन गया 13 का बट थरी का कोई पेर नहीं है तो क्या बोल देंगे प्राइम फेक्टर 3 जाज नो पेर सो 2028 मस्ट भी मिल्टिप्लाई भाई थी इसको हम 3 से मिल्टिप्लाई करेंगे तो क्या आएगा टू का आएगा 13 का आएगा और 3 बच गया 3 से हम हम इसको मिल्टिप्लाई कर देंगे 3 से मिल्टिप्लाई करने के बाद आएगा 6084 हम 6084 आँगे हमारे पास है अब यह किसका प्रेफ्रेक्ट बनेगा एक two कपे रहे एक 53 का और एक थरीन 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 का 2 3 जा बनेगा इक रहें को इसके और ऐसके एक धाले नेक्स्ट है हमारे पास फिप 1458 अब इसको हम सॉल करेंगे 2 से कर देंगे सबसे पहले 27 जा 14 25 जा 22 जा 4 29 जा 18 फिर 3 से 32 जा 6 34 जा 12 33 जा 9 फिर 3 से कर देंगे 38 जा 24 31 जा 3 फिर 3 से 32 जा 6 37 जा 21 फिर 39 जा 27 33 जा 9 33 जा 3 अब हमारे पास प्राइम फेक्टर आगया 2 के हमारे पास से 3 का पेर है 3 का पेर है 3 का 2 का कोई पेर नहीं है तो क्या बोल देंगे प्राइम फेक्टर 2 हैज नो पेर So 1458 को multiply करेंगे हम 2 से 1458 multiply 2 क्या आजेगा 2916 जब हम इसका square root निकालेंगे 2 3 जा 6 6 3 जा 18 18 3 जा 54 नेक्स तैम पास 768 768 कोंपल 2 से इवाइड करेंगे 2 3 जा 6 2 8 जा 16 2 4 जा 8 2 1 जा 2 2 9 जा 18 2 2 जा 4 2 9 जा 18 2 6 जा 12 2 4 जा 8 2 8 जा 16 2 2 जा 4 2 4 जा 8 2 1 जा 2 2 जा 4 2 6 जा 12 2 3 जा 6 3 जा 3 जा 3 यह इर prime factor 3 has no pair अब हमार पास prime factor 3 है जिसका कोई भी pair नहीं है so 768 must be multiply by 3 देखो 2 का pair है 2 का pair 2 का 2 का 3 का कोई pair नहीं है तो 3 से multiply कर देंगे to make it a perfect square जिसको make perfect square बनाने के लिए तो 768 multiply 3 यह आएगा 2300 तो यह किसका perfect scale आएगा 1, 2, 3, 4 4 times 2 multiply 2, 2 जा 4, 4, 2 जा 8 8, 2 जा 16, 16, 3 जा 48, यह किसका बनेगा 48 का perfect scale Next question number 6 For each of the following numbers Find the smallest wall number By which it should be divisible Divided so as to get a perfect scale number पिछले question में multiply पूछा था अब यह पूछ रखा है कि हम इस number को किस number से divide करें कि एक perfect square number बन जाए वही देखना है में कि कि किसका एक ऐसा number डूणना है कि जिसका कोई pair नहीं है जिसका pair नहीं होगा उस number से हम उसको divide करेंगे एक perfect square root बनाने के लिए सबसे पहले 252 है 250 को 2 को हमने 2 से divide गया 2 बन जा 2, 2 टू जा अब देखते हैं 252 के हमने pair बनाए 2 का pair बनेगा 3 का बट 7 का कोई pair नहीं है तो हम क्या बोल देंगे इसको 7 से divisible कर देंगे अब फ्राइम फेक्टर 7 has no pair so 252 must be divided by 7 to make a perfect square 252 को हम 7 से divide कर देंगे क्या आजेगा 7 3 जा 21 और 4 7 6 जा 42 तो हमारे पास क्या आएगा 36 36 है 36 किसका perfect square है 2 और 3 2 multiply 3 2 multiply 3 के आजेगा 6 36 अब वो किसका बन जाएगा 6 का बन जाएगा अगर हम इस नंबर को 7 से divide कर दें next है 2925 इसको पहले हम pair में convert करेंगे 3 से कर देंगे 3 9 जा 27 3 7 जा 21 3 5 जा 15 फिर 3 से 3 3 जा 9 3 2 जा 6 3 5 जा 15 फिर 5 से कर देंगे 5 6 जा 35 5 जा 25 फिर 5 से कर देंगे 5 बन जा 5 5 3 जा 13 15 फिर 13 आजेगा फिर 13 के 13 से कर देंगे 1 तो हमारे पास किसका pair नहीं बन जा 3 का बन गया 5 का बन गया बट 13 का कोई pair नहीं है तो इस नंबर को क्या करेंगे 13 से डिवाइड कर देंगे प्राइम फेक्टर 13 है नो पेर सो 2925 मस्ट भी डिवाइड बाई 13 इसको मने 13 से डिवाइड कर दिया तो क्या आएगा 225 और 225 किसका स्केर रूट है 3 और 5 3 3 x 5 3 x 5 15 आ जाएगा नेक्स्ट है थर्ड 396 396 को मने 2 से डिवाइड किया 2 बन जा 2 2 9 जा 18 2 8 जा 16 फिर 2 से कर देंगे 2 9 जा 18 2 9 जा 18 फिर 3 3 जा 9 3 3 जा 9 फिर 3 से करेंगे 3 बन जा 3 3 बन जा 3 फिर 11 से 2 का पेर बनेगा 3 का अब 11 का पेर नहीं है तो इस नमर को में 11 से अब इसको जब 11 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा मर पास 36 आजएगा 36 किसका परफेक्ट स्केर है पेर देखो किसका कम्प्लीट है 2 और ए 3 2 x 3 2 x 3 2 x 3 कितना आएगा 6 आ जाएगा नेक्स्ट फॉर्थ 2645 अब देखो लास्ट में डिजट 5 यह तो 5 से डिवाइड होगा 5 से कर देंगे 525 जा 25 5 2 जा 10 5 9 जा 45 529 आया अब यह होगा 23 से डिवाइड इसको 23 से डिवाइड करेंगे 23 पे डिवाइड हो जाएगा फिर 23 को 23 से करेंगे बनाएगा पेर किसका 23 का 5 का कोई पेर नहीं है तो किस नंबर को किस से डिवाइड करेंगे 5 से तो प्राइम फेक्टर 5 हैज नो पेर सो 2645 मस्ट वी डिवाइड पाई 5 इसको उमने 5 से डिवाइड करते है तो क्या आएगा 529 और 529 किसका परफेक्ट स्केर बनेगा 23 मिल्टिप्लाइड 23 करने से जाता है तो किसका बनेगा 23 का अब यह है 2800 पहले 2 से डिवाइड किया 2 बनजा 2 तू फॉर जा एट 00 фिर 27 जा 14 डबल जीरो फिर 2 से 2 3 6 25 10 0 2 2 7 14 25 जा 10 फिर 5 से कर देंगे 5 3 15 55 25 जा 25 फिर 5 से 5 7 35 फिर 7 7 अब देखो तू का भी पेर है फिर 2 का पेर फिर 5 का बट 7 सेवन का पिएर नहीं है तो इस नमबर को हम सेवन से डिवाइड करें कि क्या लिखेंगे प्राइम फैक्टर सेवन हैज्नों पियर सो 2800 मस्ट बिमिल डिवाइड़ बाई 27 अब इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 7 428 400 आएगा 400 किसका perfect square है 225 2 multiply 2 multiply 5 2 2 4 4 multiply 5 20 next 6 1620 इसको हमने perfect square में convert करेंगे 2 से करेंगे सबसे पहले डिवाइड 2 8 जा 16 2 1 जा 2 0 2 2 4 जा 8 2 1 जा जाने की 0 2 5 जा 10 फिर 3 से 3 बन जा 3 3 3 जा 9 3 5 जा 15 3 4 जा 12 3 5 जा 15 3 बन जा 3 3 5 जा 15 3 5 जा 15 5 बन जा 5 पेर बनाएंगे 2 का पेर 3 का पेर 3 का बट 5 का कोई पेर नहीं है तो क्या लिख देंगे here prime factor 5 as no pair so 1620 must be divided by 5 इसको 5 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा 324 फिर 324 का में रूट निकालना है तो क्या आएगा एक 2 का perfect pair है एक 3 का एक 3 का 2 multiply 3 multiply 3 2 3 जा 6 6 3 जा 18 तो हमारे पास क्या आजेगा 18 का नेक्स्ट है मारे पास question number 7 The students of class 8 of a school donated 2401 in all for Prime Minister National Relief Fund एक 8th class की जो students है उन्होंने Prime Minister Relief Fund में कुछ पैसे इकठे करके दिये हैं डोनेट किये हैं और कितने पैसे हैं 2401 Each student donated as many rupees as the number of students in the class हर एक student ने उतने ही रुपे डोनेट किये जितने की total class में बच्चे हैं अगर class में 13 बच्चे हैं तो हर एक student ने 13 रुपे कर इकठे किये हैं हैं अगर क्लास में 100 बच्चे हैं तो हर एक स्टूडेंट ने 100-100 रुपी से कठे किये हैं find the number of students in the class अब क्लास के अंदर कितने स्टूडेंट से यह find करेंगे देखो donated money कितने money donate कि 2,401 let the number of student और number of student अबने क्या मान लिया x अगर हमार पास number of student x हैं तो हर एक बच्चे ने कितने रुपे कठे किये x रुपे कठे किये total money निकालने के लिए दोनों multiply कर देंगे donated money क्या आएगी x multiply x और हमें क्या दे रखे question में 2,401 तो इसके equal रख देंगे according to question क्या है x square is equal to 2,401 x is equal to इधर scale है इधर लेके जाएंगे scale root हो जाएंगा इसका scale root निकाल लेंगे हम 2,401 को 7 से divide करेंगे 7,3 जा 21,7,4 जा 28,7,3 जा 21 फिर 7 से कर देंगे 7,4 जा 28,7,9 जा 63,7,7 जा 49,7 जा 7 तो अब हमारे पास देख कोई किसका है 7 का पेर है 7 का 2 टाइमस आजेगा 7,7 7 x 7 क्या आजेगा 7,7 जा 49 तो class के अंदर 49 student है और हर एक बच्चे ने 49 rupees जे इकठे किये नेक्स्ट है हमारे पास 2025 most plants are to be planted in a garden in such a way that each row contains as many plants as the number of row एक स्कूल के अंदर 2025 plants लगाए गई और हर एक एक रो के अंदर उतने ही plants लगाए जाएंगे जितनी की total row है अगर हमारे पास 20 row है तो एक रो के अंदर plants भी कितने है 20 अब देखो find the number of row and the number of plants in each row अब भी number of row भी निकालेंगे और एक रो के अंदर कितने plants है वो भी तो दोनों multiply कर देंगे total के equal आनी चाहिए x square is equal to 2025 अब इस square को इदर लेके आएंगे square root बन जाएगा square root निकालने के लिए इसके prime factor बनाएंगे सबसे पहले 3 से divide होगा 3 6 जा 18, 3 7 जा 21, 3 5 जा 15, 3 2 जा 6, 3 2 जा 6, 3 5 जा 15, 3 7 जा 21, 3 5 जा 15, 3 2 जा 6, 3 5 जा 15, 5 5 जा 25, 5 जा 5 अब pair क्या बनेंगे 3 का pair, 3 का और 5 का, 3 3 जा 9, 9 5 जा 45 तो हमारे पास कितने plants आ जाएंगे 45, एक row के अंदर 45 plants है और total हमारे पास 45 row है next है हमारे पास question number 9, find the smallest square number that is divisible by each of the numbers 4, 9 and 16 हमें वो छोटी से छोटा square number निकालना है जो कि 4, 9 और 16 से divisible है तो हमें पहले ये निकालना पड़ेगा कि इन से divisible कौन सा number उसके बाद हम निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा LCM, LCM of 4, 9 and 10 is 180, 4, 9 और 10 का हम सबसे पहले क्या निकाल लेंगे LCM निकाल लेंगे, 49 और 10 का LCM कैसे निकाल लेंगे, 49, 10 इसको हम LCM निकालने के लिए क्या कर देंगे, 2 से divide कर देंगे, 2, 2, 4, 9 as it is, 2, 5, 10 उसके बाद कोई नहीं होता है एक नंबर से, तो क्या कर देंगे, 2, 2, 4, 4, 5, 20 और 29 जा, 180, तो हमारे पास LCM of 10, 4, 9 and 10 क्या आ जाएगा, 180, फिर 180 के एंपेर बनाएंगे, क्योंकि इस नंबर को हमें बताना है, कि इस नंबर को हमें एक perfect square बनताना है, कि क्या इसके अंदर multiply कर देंगे, कि हमें एक perfect square बन जाएगा, 180 को 2 से multiply, divide कर देंगे, 2, 9 जा, 18, 0 फिर 2 से कर देंगे, 2, 4 जा, 8, 2, 5 जा, 10, फिर 3 से 3 बन जा, 3, 3, 5 जा, 15, फिर 3, 5 जा, 15, 5 बन जा, 5 तो हमारे पास देखो, prime factor of 5, 2 का pair है, 3 का, 5 का pair नहीं है, तो prime factor 5 has no pair, so 180 must be multiply by 5, to make it a perfect square, इसको एक perfect square मिदाने के लिए, हम 5 से multiply कर देंगे, तो क्या आजएगा, 180 multiply 5, 900 आजएगा, तो क्या बोल देंगे, the smallest number, which is divisible by 4, 9 and 10, is a 900, 4, 9 and 10 से divide होने वाला, एक perfect square number क्या है, 900, next है, हमारे पास, find the smallest square number, that is divisible by each of the numbers, 8, 15 and 20, 8, 15 and 20 से divide होने वाला, वो छोटे से छोटा square number find करना है, बिल्कुल as it is, जैसे हमने question number 9 किया है, LCM of 8, 15 and 20, तीनों का LCM हमारे पास आजएगा, 120, फिर 120 के एंपेर बनाएंगे, 2, 6 जा 12, 0 as it is, 2, 3 जा 6, 0 as it is, 2 बन जा 2, 2, 5 जा 10, फिर 3 जे करते हैंगे, 3, 5 जा 15, 5 बन जा 5, prime factor of 120 is क्या आएंगे, 2 का आगया, और ना 2 का, ना 3 का, ना 5 का, तीनों में से किसी का भी नहीं है पेर, तो एक 2 की जरूरत है, एक 3 की और एक है, 5 की जरूरत है, तो prime factor of 120 is, यह prime factor लिखेंगे, prime factor 2, 3 and 5 has no pair, ना 2 का एक pair, ना 3 का और ना 5 का, तो इन तीनों का, हमार पास कोई pair नहीं है, so 120 को multiply करेंगे, एक 2 से, एक 3 से, 5 से, must be multiply 2, multiply 3, multiply 5, to make it a perfect square, तो 120 multiply 2, multiply 3, multiply 5, 5 3 जहां, 15, 15 2 जहां, 30, 30 के और 120 के multiply 3,600, तो हमारे पास क्या आजेगा, वो छोटे से, छोटा नमबर आ गया, जो 8, 15 और 20 से, डिवाइड हो रहा है, और क्या है, एक perfect square नमबर, वो क्या है, 3,600, यह थी हमारी exercise 6.3, ओके, थैंक्यू. 15.3, ठेंगाने, वो भीचे, जूगाने, क्या है, दो 5,12,уры, बुु՝ाम क्या हो स्सक्राइच, उ belongsुचिया है, एक 7, ini geri भीचे मावाःच, यहाईँ क्या है, पको डिवाण मेद्यू insurance, छोट对 मेंद़़् क्या है, और 20 से, जोड़ral से, झाल झाल